Hello students, Dobereiner triad और न्यूलैंड ऑक्टेव के बाद जो नेक्स्ट टॉपिक है that is the Mendeleev periodic table. बच्चों, एलिमेंट्स का सिस्टमेटिक क्लासिफिकेशन का जो क्रेडिट है वो जाता है Mendeleev को। That means Mendeleev ने फर्स्ट टाइम एलिमेंट को सिस्टमेटिक क्लासिफिकेशन किया। उसके बाद मॉडर्न periodic table भी आती है, बट जो फर्स्ट टाइम का क्रेडिट है वो जाता है Mendeleev को। अब एक्चुअली Mendeleev ने किया क्या था? Mendeleev के टाइम जो एलिमेंट्स के नंबर थी वो थी 63। फर्स्ट एलिमेंट था हाइड्रोजन एंड लास्ट था यूरेनियम। यूरेनियम का अगर एटॉमिक नंबर हम देखें तो 92 है। इस टाइम तक एटॉमिक नंबर का कोई डिस्कशन नहीं था। एटॉमिक नंबर का जो डिस्कशन होता है वो मॉडर्न periodic table में होता है। अब Mendeleev ने किया क्या है, ये जो 63 एलिमेंट्स थे इनके लिए 63 कार्ड्स लिए। उन्होंने क्या किया, मास और जो प्रॉपर्टीज़ है उनको अच्छे से एग्जामिन किया और उसके बीच में रिलेशन इस्टेब्लिश करने की कोशिश की, यानी जो रिलेशन था उसको एग्जामिन किया, अच्छे से स्टडी की और फिर अपनी टेबल बनाई। अब इन 63 एलिमेंट्स के लिए उन्होंने 63 कार्ड्स लिए। हर कार्ड के ऊपर हर एलिमेंट की जो प्रॉपर्टीज़ थी और उनका जो chemical formula with the oxygen और हाइड्रोजन। ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के लिए इसलिए क्योंकि ऑक्सीजन और हाइड्रोजन मोस्ट इलेक्टिव एलिमेंट्स हैं और मोस्टली सभी एलिमेंट के साथ उन्होंने कंपाउंड फॉर्मेशन किया, तो इनके साथ ऑक्साइड और हाइड्राइड फॉर्मूला जो बनने वाले थे उनको कार्ड के ऊपर लिखकर उन्होंने उन 63 कार्ड्स को पिनअप किया। फिर उन्होंने ऑब्जर्व किया कि ऐसे एलिमेंट्स जिनके जो फॉर्मूला है ऑक्साइड और हाइड्राइड्स के फॉर्मूला है जो सिमिलर आ रहे हैं उनको एक ग्रुप में डाला। इस तरह से ग्रुप ग्रुपिंग करने के बाद और with respect to their atomic mass उन्होंने ऑब्जर्व किया हर एलिमेंट ने अपनी एक प्लेस फाइंड करी है या अपनी एक प्लेस गेन करी है और एलिमेंट्स ऑटोमेटिकली अपने आप एक सिस्टमेटिक अरेंजमेंट में है, यानी वो इंक्रीजिंग एटॉमिक मास के अरेंजमेंट में है और आफ्टर सर्टेन रेगुलर इंटरवल के बाद एलिमेंट्स की फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज़ का रिपीटेशन हो रहा है। Let's see, यानी जो 63 एलिमेंट्स, फॉर एग्जांपल हम लिथियम ले, लिथियम ऑक्साइड हो गया L I two O, hydride हो गया L I H, L I H, ये हो गया एक कार्ड। फिर हम सोडियम की बात करें, N A, N A two O and N A H, ये दूसरा कार्ड हो गया। यहाँ पूरे 63 हम लिखने वाले नहीं है। फॉर एग्जाम्पल हम देख रहे हैं ये दो हो गए, then B E O, B E H two. फिर इसी के साथ हम मैग्नीशियम देखें, M G O and M G S two, ये कार्ड्स हो गए। Then aluminium की अगर हम बात करें, A L two O three and A L S three, hydride formula and oxide formula, ठीक है, ये कुछ एग्जाम्पल्स है। इसी तरह के 63 एलिमेंट्स होंगे। अब बात करें हम लिथियम की, तो वो लिथियम का oxide L I two O, hydride L I H, sodium का oxide N A, N A two O, hydride N A H. इसी तरह से बी ई ओ, बेरिलियम का oxide B E S two, beryllium का हाइड्राइड, मैग्नीशियम का oxide M G O, magnesium hydride M G S two, ठीक है। अब सिमिलरिटीज देखते हैं हम, लिथियम और सोडियम में सिमिलरिटी है, यानी ये सारे एक ग्रुप में एक साथ होने चाहिए, तो हमको इधर इसको कर लें N A, N A two O और एन ए एच, इसी तरह से बेरिलियम और मैग्नीशियम कहीं एक ग्रुप में होने चाहिए, एल्यूमिनियम और इसी की तरह कंपाउंड फॉर्मेशन करने वाले एलिमेंट्स एक साइड में होने चाहिए। अब Mendeleev ने इन एलिमेंट्स को according to with respect to their atomic mass put किया और उन्होंने ऑब्जर्व किया कि एलिमेंट्स अपने आप ऑटोमेटिकली उन्होंने अपने प्लेस गेन कर लिए और इस बेसिस पे अपना उन्होंने एक Mendeleev periodic law prepare किया। चलिए Mendeleev periodic law देखते हैं हम। According to this law, when elements are arranged in the order of increasing atomic mass, then elements with the properties, यानी with the similar properties recur after certain regular interval. बच्चों मेरे कहने का मीनिंग ये है, ये Mendeleev periodic table है, उन्होंने इस तरह से एलिमेंट्स का अरेंजमेंट किया और उन्होंने ऑब्जर्व किया कि एक सर्टेन रेगुलर इंटरवल के बाद वो एलिमेंट्स जिनमें प्रॉपर्टी सिमिलर होती है वो एक साथ कहीं एक ग्रुप में होते हैं। फॉर एग्जांपल देखो ये लिथियम है, लिथियम का ऑक्साइड और हाइड्राइड सोडियम से सिमिलर होता है, तो हम लिथियम से मूव करें 1 2 3 4 5 6 7, यहाँ तक मूव करने के बाद वापस से हम यहाँ आते हैं थर्ड पीरियड के अंदर या थर्ड कॉलम के अंदर, तो सोडियम आता है और सोडियम की प्रॉपर्टीज लिथियम से सिमिलर होती है। सिमिलरली यही रिपीटेशन होता है, हम लेफ्ट टू राइट मूव करते हैं और वापस उसी ग्रुप में आते हैं, तो जो एलिमेंट नेक्स्ट कमिंग एलिमेंट है उसकी प्रॉपर्टीज जो इससे प्रीसीडिंग एलिमेंट था उससे सिमिलर होती है। ये रेगुलर इंटरवल है, यानी कि जो इंटरवल है वो फिक्स है, तो after certain regular interval similar properties का रिपीटेशन होता है। कब होता है? जब एलिमेंट्स को एटॉमिक मास के इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज किया जाता है, यानी जो एलिमेंट्स अरेंज हैं वो एटॉमिक मास के इंक्रीजिंग ऑर्डर में, that is known as the Mendeleev periodic law. इसका मतलब क्या हुआ कि Mendeleev के लिए जो पीरियोडिक फंक्शन था, यानी the atomic mass is the fundamental property and the physical and chemical properties are the periodic function of the atomic mass. सबसे द इम्पोर्टेंट यहाँ पर जो क्वेश्चन बनने वाला है that what was the fundamental property of the Mendeleev periodic law, that is the atomic mass. और जितनी भी फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज थी that are periodic function, periodic function of the atomic mass. चलिए अब इसकी पीरियोडिक टेबल को देखते हैं। देखो इसकी पीरियोडिक टेबल के अंदर जितने भी कॉलम्स आपको नज़र आ रहे हैं, इसमें कुछ वर्टिकल कॉलम्स हैं और कुछ हॉरिजॉन्टल कॉलम्स हैं। हॉरिजॉन्टल कॉलम्स की बात करें तो 1 2 3 4 5 6 कॉलम्स हैं। 6 कॉलम्स है, that means these are the 6 periods. जितने भी हॉरिजॉन्टल कॉलम्स हैं that are known as the periods. In period 6 periods के अंदर अगर हम एलिमेंट्स को देखें तो फर्स्ट पीरियड के अंदर एक सीरीज है, यहाँ पर हाइड्रोजन से स्टार्ट होती है। लेकिन सेकंड, ये सेकंड पीरियड है, यानी second horizontal row that is the second period, ये लिथियम से स्टार्ट होता है। थर्ड की बात करें तो सोडियम से स्टार्ट होता है। इन तीनों पीरियड्स के अंदर एलिमेंट्स के वन वन सीरीज है।
बट जो fourth, fifth and six period या फोर्थ, फिफ्थ या सिक्स हॉरिजॉन्टल कॉलम्स हैं, इनके अंदर एलिमेंट्स की टू टू सीरीज है। वन सीरीज, अगर हम फोर्थ की बात करें तो this is first series, this is second series. इसी तरह से फिफ्थ में this is first series, this is second series. Six के अंदर this is first series, this is second series. इसका मतलब टोटल जो सीरीज है दैट आर नाइन सीरीज, और इन नाइन सीरीज को सिक्स कॉलम्स के अंदर सेट किया गया। फर्स्ट थ्री सीरीज के अंदर या फर्स्ट थ्री कॉलम्स के अंदर ओनली सिंगल सीरीज है, जबकि लास्ट थ्री के अंदर टू टू सीरीज है। And these columns are known as the period. Horizontal columns are known as the period. कितने पीरियड हो गए? Six period. But six period के अंदर नाइन सीरीज को सेट किया गया। अब बात करते हैं हम वर्टिकल कॉलम्स की। वर्टिकल कॉलम्स कितने हैं? One two three four five six seven eight, eight vertical columns है। These vertical columns are known as the groups, यानी एट ग्रुप्स हैं। हर ग्रुप के अंदर एलिमेंट्स की यहाँ पे लाइन बनी हुई है। अब यहाँ से जो first, second, third, fourth, fifth, six and seven, यानी जो फर्स्ट सेवन ग्रुप्स हैं इनको डिवाइड किया गया सब ग्रुप्स के अंदर। किसी भी एक ग्रुप के अंदर हम एलिमेंट्स लें तो उस ग्रुप के अंदर आने वाले एलिमेंट्स की प्रॉपर्टी सिमिलर होती है, बट एक ग्रुप के अंदर आने वाले सभी एलिमेंट्स की प्रॉपर्टी एग्जैक्ट सिमिलर नहीं थी, तो इसको डिवाइड किया गया टू सब ग्रुप्स में। अब देखिए हम बात करें, लाइक हमने ये लिया है, सेकंड ग्रुप लिया है, इसका ए सब ग्रुप, बी सब ग्रुप। ए सब ग्रुप की बात करें तो ए में beryllium, magnesium, calcium, strontium and barium, ये एलिमेंट्स हैं। इनकी प्रॉपर्टी बिल्कुल एग्जैक्ट सिमिलर होती है, तो जिनकी एग्जैक्ट सिमिलर है वो एक सब ग्रुप में है। Then zinc, cadmium and mercury, इनकी प्रॉपर्टी सिमिलर होती है, तो ये इसी के यानी सेकंड ग्रुप के बी सब ग्रुप में है। इस तरह से एक ही ग्रुप के अंदर एलिमेंट्स तो हैं, यानी कुछ कुछ प्रॉपर्टी सिमिलर है, बट जिनके एग्जैक्ट सिमिलर है उनको एक सब ग्रुप में, और जिनकी एग्जैक्ट सिमिलर है उनको दूसरे वाले सब ग्रुप में डाला गया। दैट मीन्स सात जो ग्रुप है यानी जो सेवन ग्रुप्स है उनको ए एंड बी में डिवाइड किया गया एंड बी सब ग्रुप्स में। अब चलते हैं एट्थ ग्रुप के पास। एट्थ ग्रुप में ऐसा कोई सब डिवीजन नहीं है, लेकिन एट्थ ग्रुप में यहाँ पर थ्री थ्री एलिमेंट्स की थ्री सीरीज बनी हुई है और ये सीरीज स्टार्ट होती है फोर्थ पीरियड से। First one two and third period के अंदर एट्थ ग्रुप में कोई एलिमेंट नहीं है। एलिमेंट्स स्टार्ट होते हैं फोर्थ पीरियड से। Fourth, fifth and six period, तीनों पीरियड्स के अंदर इसमें थ्री थ्री एलिमेंट्स हैं। अगर हम फोर्थ पीरियड को देखें तो आयरन, कोबाल्ट एंड निकिल है। देर आफ्टर फिफ्थ पीरियड के अंदर रूथीनियम, रोडियम एंड पैलेडियम है। देर आफ्टर सिक्स पीरियड के अंदर ओस्मियम, इरिडियम एंड प्लेटिनम है। इस तरह थ्री थ्री एलिमेंट्स का ग्रुप बना रखा है। तो these are the periods and groups of the Mendeleev periodic table. चलिए इसको नोट कर लेते हैं।
Periods. There are 9 series of elements, 9 horizontal series, not only series, 9 horizontal series, 9 horizontal series of elements, of elements which are placed in 6 horizontal columns. These 6 horizontal columns, these horizontal columns are known as, are known as periods. So there are 6 periods in table. First 3 periods have 3 series, that is only single single, only single single of elements, but fourth, fifth and sixth period and sixth period contain two two series, contain two series each period, each period. ठीक है, नेक्स्ट है ग्रुप। नेक्स्ट इज ग्रुप्स। देखो अगर पीरियड सीरीज की बात करें तो जो फोर्थ पीरियड है, fourth, fifth and six period, fourth period, fifth period and six period. तो इसके अंदर fourth and fifth series, fifth के अंदर six and seven series and six के अंदर एट्थ एंड नाइन्थ सीरीज। चलिए अब ग्रुप की बात करते हैं। Groups, eight vertical columns, eight vertical columns are known as groups. 1 to 7 groups are divided into A and B subgroup. B subgroup. All the elements, all the elements in a subgroup have similar properties. Now, अब एट्थ ग्रुप की बात करें, there is no element in first three periods in eighth group, but fourth, fifth and sixth period, sixth period have three series and each series and each series have three elements. ठीक है, तो ये ग्रुप हो गए।
अब यहाँ से देखो कोई भी क्वेश्चन आ सकता है, यानी ऑब्जेक्टिव में आपको पीरियडिक लॉ, पीरियडिक टेबल की मेरिट्स डिमेरिट्स आपको करनी ही करनी है। फंडामेंटल प्रॉपर्टी की है, एटॉमिक मास है, एटॉमिक मास और फिजिकल प्रॉपर्टीज़ का रिलेशन है, ये तो हमें बताइए। इसके साथ अगर किसी एलिमेंट की पोजीशन पूछ ली जाए, यानी पर्टिकुलर एलिमेंट्स कौन से पीरियड में और कौन से ग्रुप में, तो ये आपको पता होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास वेनेडियम है, यहाँ से हम वेनेडियम लेते हैं, तो अगर इसकी पोजीशन पूछ ली जाए according to Mendeleev periodic table, वैसे ये रेयर होता है बट फिर भी कुछ भी हो सकता है, यानी अगर इसकी पीरियड की पूछी जाए कौन से पीरियड में, that is in the fourth period, ठीक है, और फोर्थ पीरियड की फर्स्ट सीरीज है, एंड ग्रुप इसका पूछा जाए दैट इज द ये one two three four and fifth group में, ठीक है। अब देखो जब हम मॉडर्न पीरियोडिक टेबल स्टडी करेंगे तो एग्जैक्ट इसी टेबल को स्ट्रेच करके लंबा किया हुआ है। अगर वो टेबल आपको अच्छे से पता है तो इस टेबल को लर्न करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि यहाँ जिस एलिमेंट की जो पोजीशन है एग्जैक्टली वही पोजीशन मॉडर्न पीरियोडिक टेबल में भी है, ठीक है। तो एलिमेंट की पोजीशन आपको ध्यान रखनी है। तो that's about the Mendeleev periodic table. अब चलते हैं इसकी मेरिट्स के ऊपर। Mendeleev ने अपनी जो पीरियोडिक टेबल प्रिपेयर करी तो बहुत सारे करेक्शन इसमें हुए या बहुत सारे एलिमेंट्स की प्रॉपर्टीज़ को स्टडी करने में हेल्प मिली। फर्स्ट है correction of the atomic mass. Mendeleev ने एलिमेंट्स को अपने पीरियोडिक टेबल में अरेंज किया, लेकिन उसके बाद उसने ऑब्जर्व किया कि बहुत सारे एलिमेंट्स में एटॉमिक मास में करेक्शन की ज़रूरत है। That is the first element is the beryllium. Beryllium को इंक्रीजिंग ऑर्डर में पुट कर तो लिया, लेकिन इसकी जो वैलेंसी है और इक्विवेलेंट वेट है इसके बेसिस पे इसका मास 13.5 निकल के नहीं आ रहा था, क्योंकि पहले 13.5 माना गया और उसी के बेसिस पे इसको पुट किया गया, लेकिन बाद में इसमें करेक्शन करके इसका जो एटॉमिक मास है वो 9 कर दिया गया। इसी तरह से गोल्ड, प्लेटिनम और भी बहुत सारे एलिमेंट्स थे जिनका एटॉमिक मास करेक्ट किए गए। नेक्स्ट है, Mendeleev ने अपनी पीरियोडिक टेबल में उस टाइम तक जो एलिमेंट डिस्कवर्ड नहीं थे उनके लिए वैकेंट स्पेस छोड़ा और उन्होंने ये बोला कि इस एलिमेंट के आगे पीछे वाले जो भी एलिमेंट्स हैं उनकी प्रॉपर्टी के बेसिस पे उस एलिमेंट की प्रॉपर्टीज़ का प्रिडिक्शन लगाया और ये बोल के छोड़ा कि ये पर्टिकुलर एलिमेंट डिस्कवर्ड होगा तो उसमें ये ये प्रॉपर्टीज़ होंगी, या वी कैन से कि इस प्रॉपर्टी या इन प्रॉपर्टीज़ वाला एलिमेंट जब भी कोई आएगा तो इस पर्टिकुलर प्लेस में रखा जाएगा। ऐसे ही कुछ एग्जाम्पल्स हैं हमारे पास, स्कैंडियम, गैलियम एंड जर्मेनियम। ये एलिमेंट इस पीरियोडिक टेबल में यानी तब तक डिस्कवर्ड नहीं थे, तो Mendeleev ने इनकी प्रॉपर्टीज़ को ऑब्जर्व किया, प्रिडिक्ट किया और प्रॉपर्टीज़ पुट करके या बताकर इनके लिए नेम यानी जो नेम रखा दैट इज़ द एका बोरोन, एका एल्यूमिनियम एंड एका सिलिकॉन। आपको तीनों एलिमेंट्स के नेम पता होने चाहिए। दैट मीन्स एका बोरोन किसके लिए यूटिलाइज किया गया, स्कैंडियम के लिए। अब ये इसलिए रखा कि ये जो एलिमेंट्स हैं, लाइक हम ये ले रहे हैं एका एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम गैलियम से जस्ट पहले है, यानी एक प्रीसीडिंग एलिमेंट है, तो प्रीसीडिंग एलिमेंट से पहले प्रीफिक्स एका लगाया हुआ है। एका संस्कृत का न्यूमरल है जिसका मीनिंग होता है एक, ठीक है।
तो गैलियम का जो नेम था दैट इज एका एल्यूमिनियम, स्कैंडियम के लिए था एका बोरोन और जर्मेनियम के लिए था एका सिलिकॉन। तो इन प्रॉपर्टीज़ को प्रिडिक्ट करके इन्होंने छोड़ा। चलिए एक एलिमेंट की प्रॉपर्टी देख लेते हैं हम। एका एल्यूमिनियम, ठीक है, ये एलिमेंट है, इसका एटॉमिक मास ऑब्जर्व किया कि 68 इसका एटॉमिक मास होगा। ई टू ओ थ्री इसका ऑक्साइड फॉर्मूला होगा, क्लोराइड फॉर्मूला ई सी एल थ्री होगा, डेंसिटी होगी, मास बता ही दिया, ठीक है, और भी कुछ प्रॉपर्टीज होगी, बट मेजर प्रॉपर्टी हमने ले ली है। इस तरह का अगर कोई एलिमेंट आता है तो इसको पुट किया जाएगा। अब हम बात करें पीरियोडिक टेबल की, तो देखो इसकी पोजीशन कहाँ है। एल्यूमिनियम, ठीक है, ये रहा एल्यूमिनियम, गैलियम, एल, गैलियम एल्यूमिनियम के जस्ट बाद आता है। एल्यूमिनियम की प्रॉपर्टीज़ की हम बात कर रहे हैं। गैलियम के लिए क्या नेम दिया गया, ए का एल्यूमिनियम, यानी गैलियम से जस्ट पहले प्रीसीडिंग जो एलिमेंट है उससे ए का उस पर प्रीफिक्स लगाकर उसको छोड़ा गया, ठीक है। अब ये एलिमेंट जब डिस्कवर हुआ तो इसकी प्रॉपर्टीज़ देखिए 69.7, यानी हम वापस चलते हैं वहीं पे, इसका मास 69.7 ऑलमोस्ट वही है 68। देन इसके ऑक्साइड का formula G A two O three, इसके क्लोराइड का formula G A C L three, यानी जब एलिमेंट डिस्कवर हुआ तो इन प्रॉपर्टीज़ के साथ हुआ तो इसको अपनी एक प्रॉपर प्लेस मिल गई। तो इस तरह जो जो एलिमेंट डिस्कवर नहीं थे उनके लिए उन्हें वैकेंट स्पेस छोड़ा। That was the positive point of the Mendeleev periodic table. चलिए नेक्स्ट प्रॉपर्टी पे चलते हैं। नेक्स्ट है position of noble gases. Mendeleev तक नोबल गैसेस डिस्कवर्ड नहीं थी। रीज़न ये था कि नोबल गैसेस इनर्ट होती हैं और एनवायरनमेंट में उनकी जो कंसंट्रेशन होती है वो भी बहुत कम होती है, इसलिए वो डिस्कवर्ड नहीं थी। लेकिन जब ये डिस्कवर्ड हुई तो इनको एक सेपरेट पोजीशन, सेपरेट ग्रुप मिला, जिससे कि जो एग्जिस्टिंग पीरियडिक टेबल थी उसमें कोई डिस्टर्बेंस नहीं हुआ। That was the positive point of the Mendeleev periodic table. Next है इसकी लिमिटेशंस, यानी इतनी स्टडी करने के बाद भी इसमें कुछ ड्रॉबैक्स थी, इसमें कुछ लिमिटेशंस थी, इसमें कुछ कमियां थी। फर्स्ट थी पोजीशन ऑफ हाइड्रोजन। देखो पोजीशन ऑफ हाइड्रोजन आज भी मॉडर्न पीरियोडिक टेबल की भी एक ड्रॉबैक बनी हुई है। हाइड्रोजन की अगर हम बात करें तो इसको मेंडलीफ ने अपनी पीरियोडिक टेबल में एल्कलाई मेटल्स यानी लिथियम वाले ग्रुप में रखा। लिथियम वाले ग्रुप में इसको पोजीशन दी। क्यों दी? क्योंकि इसका जो ऑक्साइड फॉर्मूला है एल आई एस टू ओ, ठीक है। अगर इसका क्लोराइड के साथ बनाएं तो एच सी एल। इसी तरह देखो एल आई सी एल होता है, एन ए सी एल होता है। ऑक्साइड का formula L I two O, N A two O. तो ये फॉर्मूला सिमिलर थे, इसलिए हाइड्रोजन को किस ग्रुप में रखा? एल्कलाई मेटल्स के ग्रुप के अंदर। बट इसकी बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ है जो हेलोजन के साथ भी मैच करती हैं, इसलिए इसको इस ग्रुप में भी रखा जाना चाहिए। तो ये इसकी ड्रॉबैक थी, that means position of hydrogen was not fix या अनसर्टेन या कह सकते हैं कंट्रोवर्शियल थी। नेक्स्ट है पोजीशन ऑफ आइसोटोप्स, देखो सिंपल सी बात है, हम Mendeleev की periodic table की बात कर रहे हैं तो elements are arranged in the increasing order of atomic mass. अब आइसोटोप्स का हमें बताया बच्चों क्या होते हैं isotopes. Isotopes atoms with same atomic number, same atomic number but different mass, different mass, different atomic mass है। अब मैं बात करूं हाइड्रोजन की तो one H one, one H two and one H three, इनका एटॉमिक नंबर सिमिलर है बट इनका मास डिफरेंट है। फर्स्ट का है वन, then to, then three. अब हम बात करें Mendeleev periodic table की, तो अगर मास के अकॉर्डिंग एलिमेंट को अरेंज किया गया है तो फिर इनको first, second and third position मिलनी चाहिए अकॉर्डिंग टू मास, बट ये पोजीशन नहीं मिली क्योंकि Mendeleev ने प्रायर-, जो प्रायोरिटी दी थी वो प्रॉपर्टीज़ को दी थी, तो प्रॉपर्टीज़ के कारण कहीं कहीं ऐसा एनोमलीज उन्होंने उनकी periodic table में मिल सकती है, बट ये आइसोटोप को पोजीशन नहीं मिली क्योंकि उन्होंने प्रायोरिटी किसको दी, प्रॉपर्टीज़ को। तो ये भी एक ड्रॉबैक थी। नेक्स्ट चलते हैं एनोमलस पेयर्स, यानी कुछ एलिमेंट्स। हम ये बोल रहे हैं कि एलिमेंट्स को अरेंज किया गया on the basis of increasing atomic mass, लेकिन कई जगह पर उनकी जो periodic table है उसमें ऐसे पेयर्स मिले जहां पर ऐसे एलिमेंट जिसका एटॉमिक मास लेस है वो बाद में था और जिसका एटॉमिक मास मोर है वो पहले। फर्स्ट यहाँ पर है कोबाल्ट एंड निकिल। कोबाल्ट का 58.9 है और निकिल का 58.7 है। तो निकिल यहाँ पर एटॉमिक मास कम है इसलिए पहले आना चाहिए according to increasing atomic mass order, और कोबाल्ट बाद में आना चाहिए, बट यहाँ कोबाल्ट पहले है और निकिल बाद में है। तो किस रीजन से इनकी जो फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज़ थी उनको जस्टिफाई करने के लिए Mendeleev ने इस तरह एलिमेंट को प्लेस किया, बट ये मास जो है, मास रूल है, उसको वायल-, उसका वायलेशन हो रहा है या उसको फॉलो नहीं कर रहे हैं। इसी तरह से और भी है, यह है टेलूरियम 127 इसका मास है। इसके बाद है आयोडीन जिसका 126 है, that means iodine का मास कम है वो बाद में है, टेलूरियम का मास ज़्यादा है वो पहले, जबकि उनको क्या होना चाहिए, उल्टा होना चाहिए, यानी इसका सीक्वेंस पहले आयोडीन आना चाहिए फिर टेलूरियम आना चाहिए। तो यहाँ भी मास रूल का वायोलेशन होता है, लेकिन क्यों होता है, जस्टिफाई करने के लिए प्रॉपर्टीज़ को, ठीक है। तो ये भी एक periodic table की ड्रॉबैक थी। नेक्स्ट है कुछ एलिमेंट्स जिनकी प्रॉपर्टीज़, एक यहाँ पर आर्गन और क्रिप्टॉन भी हम देख सकते हैं यानी मॉडर्न periodic table में, बट क्योंकि आर्गन उस टाइम तक डिस्कवर नहीं थी तो हम उस टेबल के अंदर पर्टिकुलर टेबल की हम बात नहीं कर सकते, लेकिन हाँ ठीक है कि आर्गन का 39.9 दैट मीन्स 40 होता है और जो पोटेशियम है उसका 39 होता है, बट आर्गन पहले आता है, ठीक है। अब है कि इस periodic table में कुछ एलिमेंट्स जिनकी प्रॉपर्टी सेम नहीं थी उनको एक ग्रुप में डाला गया और कुछ ऐसे एलिमेंट्स जिनकी प्रॉपर्टी सेम थी उनको सेपरेट कर दिया गया। फॉर एग्जाम्पल हम बात करें फर्स्ट एल्कलाई मेटल ग्रुप की। एल्कलाई मेटल्स के अंदर लिथियम, सोडियम एंड पोटेशियम आता है। Hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium and caesium, ये अल्कलाई मेटल्स का ग्रुप है। अब इनकी प्रॉपर्टी एग्जैक्ट सेम है क्योंकि ए सब ग्रुप में है, बट ये बी सब ग्रुप में कॉपर, सिल्वर एंड गोल्ड को डाला हुआ है। बच्चों कॉपर, गोल्ड एंड सिल्वर की properties in lithium, sodium, potassium से बिल्कुल मैच नहीं करती है, तो यहाँ पर ये एलिमेंट्स है, इनको इसके साथ डाला गया। दैट मीन्स डिसिमिलर एलिमेंट्स को सेम ग्रुप में डाला गया। अब बात करते हैं कि कॉपर की प्रॉपर्टी फिर किससे मैच होती है। कॉपर की प्रॉपर्टी मैच होती है मरकरी से, तो इन दोनों को सेपरेट कर दिया गया, ये अलग ग्रुप में डाल दी गई। तो ये कुछ एनोमलीज हैं, यानी सेम प्रॉपर्टी वाले एलिमेंट को सेपरेट किया गया और डिफरेंट प्रॉपर्टीज वाले एलिमेंट्स को क्या किया गया, एक जगह डाला गया। इसी तरह से नेक्स्ट जो है that is cause of periodicity. Mendeleev ने पीरियोडिसिटी का मतलब होता है repetition of the similar chemical and physical properties after certain regular interval. ये जो हम पीरियोडिक लॉ बोल रहे हैं इसी को हम पीरियोडिसिटी भी बोलते हैं, ठीक है। तो इस पीरियोडिसिटी का रीज़न Mendeleev नहीं बता पाए, ये भी एक इनकी Mendeleev टेबल का जो ड्रॉबैक हम कह सकते हैं या लिमिटेशन हम कह सकते हैं। That is all about the Mendeleev periodic table.